नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। देश में लोकसभा चुनाव के लिए पहले चरण का मतदान हो चुका है और दूसरे चरण का मतदान 26 अप्रैल को होना है, जिसके लिए जो चुनाव प्रचार था वो भी थम चुका है। लेकिन पहले चरण के मतदान के बाद दूसरे चरण का मतदान जो है वो बहुत खास हो जाता है, जरूरी हो जाता है। पहला कारण, पहले चरण मतदान की जो परसेंटेज थी, जो फीसद था, वो कम रहा और दूसरा कारण है कि इस चरण में कई दिग्गजों की जो किस्मत है वो दांव पर लगी है, कई दिग्गजों की साख दांव पर लगी है। उनमें सबसे पहला नाम तो राहुल गांधी ही है, जो एक बार फिर वायनाड से चुनाव लड़ रहे हैं। दूसरा नाम हेमा मालिनी का है, जो तीसरी बार मथुरा से ताल ठोक रही हैं। और फिर है आपका ओम बिरला का नाम, जो इस बार भी कोटा से चुनाव लड़ रहे हैं। शशि थरूर, चंद्रशेखर, भूपेश बघेल पूर्व मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़। तो ये बेहद बड़े नाम हैं जिनकी किस्मत दांव पर लगी है, साख दांव पर लगी है दूसरे चरण के मतदान में। तो इसी बात पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ बहुत खास मेहमान मौजूद है, पंकज प्रसून, हमारे वरिष्ठ पत्रकार। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। दूसरे चरण में कई दिग्गजों की जो साख है वो दांव पर लगी है। कहा तो ऐसा भी जा रहा है राहुल गांधी के बारे में कि 26 अप्रैल को जब मतदान हो जाएगा उसके बाद राहुल गांधी वापस अमेठी की तरफ भी दौड़ लगा सकते हैं।
कुछ भी हो सकता है, क्योंकि Kerala की सभी 20 सीटों पर मतदान है दूसरे चरण में।
जी।
और Kerala में राहुल गांधी आप देख ही रहे हैं कि वायनाड से लड़ रहे हैं चुनाव। लेकिन एक खबर है इस बीच, खबर यह है कि Kerala के मुख्यमंत्री Pinarayi Vijayan ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आरोप लगाया कि पिछले दो दिनों से राहुल गांधी इस देश में नहीं है और किसी को नहीं पता कि वो कहां है।
हम्म। हम्म। हम्म।
Kerala के चुनाव से ठीक पहले, मतलब कि जैसे ही प्रचार समाप्त हुआ, दो दिनों के लिए राहुल गांधी, दो दिनों का गैप मिलता है, मतलब कि दो दिनों में आप कैंपेन नहीं कर सकते और तब फिर वोटिंग होती है।
हम्म। वो तो वो वो तो कल शाम पांच बजे तक का था ना, अब तेईस तारीख शाम पांच बजे मतदान थमा है, मतलब कल, आज चौबीस तारीख है, आज और कल मतदान नहीं करेंगे आप।
उन दो दिनों में राहुल, हाँ, तो इसलिए तो हाँ प्रचार थमा है, प्रचार, हाँ बिल्कुल, लेकिन पिछले दो दिनों से राहुल गांधी है नहीं।
हम्म।
और ये Pinarayi Vijayan का कहना है, जो सीपीआई के मुख्यमंत्री, वो कहे इतना क्रूशियल इलेक्शन, जब Kerala की सभी सीटों पर मतदान होना है, जब एकदम अंतिम जोर लगा रहे हैं प्रचार के लिए, और उस वक्त राहुल गांधी अचानक गायब हो गए, वो कहां है?
हम्म। हम्म।
वो इस देश में नहीं है,
हम्म।
आप पता कर लीजिए। और ये Pinarayi Vijayan का भी आरोप है। अचानक सबसे छुप छुपाकर गुप्त रूप से राहुल गांधी गए तो गए कहां?
और ये बेहद खतरनाक है। किस मायने में मैं समझाता हूं। वायनाड और Kerala का इलेक्शन होना है। हमारे पास जो सूचना है उसके अनुसार बहुत सारे ऐसे केरलाइट्स जो कि अरब देशों में रहते हैं, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट भेजा जा रहा है और उनमें से 80% संख्या मुसलमानों की है।
हम्म। हम्म।
उनको कौन भेज रहा है, वहां से कौन उनके फ्लाइट की टिकट करवा रहा है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट आने जाने का।
हम्म।
क्या कोई नेटवर्क काम कर रहा है? और Pinarayi Vijayan का कहना है कि राहुल गांधी जब भी विदेश गए हैं तो कुछ तो राज रहा है।
हम्म।
वो ऐसा नहीं है कि बाकी नेताओं की तरफ गए, भाषण दिया, चले आए। ये हमारा आरोप नहीं है, ये सीपीआई के उस मुख्यमंत्री का आरोप है जो कि देश स्तर पर इंडिया गठबंधन के साथ है, भले ही Kerala में एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं।
नहीं, ये तो अभी कंफर्म नहीं है ना कि राहुल गांधी विदेश गए हैं, हो सकता है आराम कर रहे हो।
तो अच्छा बताइए, कौन ऐसा है कि चुनाव प्रचार खत्म होने में दो दिन बाकी है, सब कोई जोर लगा रहा है और ये आराम कर रहे हैं, तो ये तो अपने आप में एक और खबर।
अरे सर, तीन महीने भारत जोड़ो यात्रा की, उसके बाद लगातार धुआंधार प्रचार, चुनावी रैलियां, रोड शो, हो सकता है आराम कर रहे हो। क्यों पंकज जी?
एक सेकंड, मेरी आवाज आ रही है?
जी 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 बोलिए।
मैं ये कह रहा था कि ऐसा कौन सा नेता है जो चुनाव प्रचार के अंतिम दो दिन में जब पूरा जोर लगाते हैं, कोई रोड शो कर रहा हो, कोई ये कर रहा है, तो कोई आराम करता है, ये तो विरले नेता हो गए।
हम्म।
तो ये अपने आप में अगर आप ये बात कह रहे हैं तब तो भाई ये दूसरी बड़ी ब्रेकिंग news है कि देश में रहते हुए प्रचार नहीं कर रहे हैं वो अंतिम प्रचार के अंतिम दो दिनों में।
हम्म। हम्म।
लेकिन Pinarayi Vijayan का कहना है कि वो देश में है ही नहीं।
अच्छा, Pinarayi Vijayan की जब आपने बात की तो इससे पहले भी जो है आरोप प्रत्यारोप का दौर चला विजयन और राहुल के बीच। जो अभी चार दिन पहले की बातचीत है ये, जब आरोप लगाया राहुल गांधी ने भी लगभग लगभग भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचारी होने का विजयन के ऊपर, विजयन ने आरोप लगाया कि आपकी दादी ने जो है डेढ़ साल तक जेल में रखा है इमरजेंसी के दौरान, और फिलहाल भी आपसे पचपन घंटे की पूछताछ हो चुकी है, हेमंत सोरेन अरविंद केजरीवाल जेल में, तो आप जेल में क्यों नहीं, आप बाहर क्यों हैं? ये खींचतान।
अब बताइए, ये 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 Kerala की राजनीति को लेकर हो रहा है, लेकिन जैसे ही Kerala में इलेक्शन खत्म हो जाएंगे फिर से आओ भाई कहां थे इतने दिनों तक, फिर से गले।
हम्म तो चुनावी स्टंट है बस।
खैर इस मुद्दे ये अलग नहीं, हाँ हाँ वो तो करते ही है ना, Kerala में लड़ाई दिल्ली में यारी, ये तो होता है।
हम्म चलिए, राहुल गांधी।
और एक दूसरे के बारे में ऐसी ऐसी बातें बोलेंगे Kerala में कि आप समझ नहीं पाएंगे कि ये दोनों सचमुच दोस्त हैं या दुश्मन हैं।
हम्म
खैर वो मैं कह रहा हूं कि राहुल गांधी पे फोकस क्यों रखे, अगर हमारी अट्ठासी सीटों की बात हो रही है तो दूसरे फेज की नवासी सीटें जी, 89 सीटें।
हाँ, नवासी 89 सीटों पर है, तेरह राज्यों में चुनाव है। बात हेमा मालिनी की अगर करें,
तो जो महत्वपूर्ण Kerala में तीन सीटें महत्वपूर्ण है। एक है तिरुवनंतपुरम, जहां शशि थरूर versus Rajeev Chandrasekhar.
जी।
Rajeev Chandrasekhar IT minister थे, उनके बीच लड़ाई है।
हम्म।
एक BJP के लिहाज से सुरेश गोपी की सीट है, दो बार से वो दूसरे स्थान पे आ रहे हैं।
हम्म।
तीसरी सीट अनिल एंटोनी है, पूर्व रक्षा मंत्री ए के एंटोनी के बेटे, वो BJP की सीट से लड़ रहे हैं और जो Kerala के चर्चेज ने उन्हें समर्थन दिया है।
हम्म।
उसके बाद वायनाड की सीट है ही, तो यही तीन चार Kerala में जो वीआईपी सीटें हैं।
हम्म।
उसके बाद तमिलनाडु में इलेक्शन खत्म हो ही गया।
जी।
कर्नाटका की सबसे ज्यादा सीटों पर इसी फेज में इलेक्शन है। इसमें ये तेजस्वी सूर्या वगैरह की सीट हो गई, डीके शिव कुमार के जो भाई हैं वो लड़ रहे हैं बेंगलुरु ग्रामीण क्षेत्र से, रूरल से।
हाँ।
उसके बाद एच डी देवगौड़ा का परिवार लड़ रहा है इसमें।
हम्म।
तो ये सबसे बड़ा फेज है और इसलिए घोषणा ये की है कि मुसलमान को, मेरी आवाज आ रही है? एक सेकंड।
जी।
पहले तो पहले तो सिद्धारमैया ने ये कहा कि मेरी इच्छा है कि सारा रिसोर्सेज कलेक्ट करूं और मुसलमानों में बांट दूं।
हम्म।
जब देखा कि उससे भी काम नहीं बन रहा है तो आज एक और घोषणा की है उन्होंने। उन्होंने कहा कि जो मुस्लिम्स हैं उसको कर्नाटक सरकार ओबीसी कैटेगरी में डालकर रिजर्वेशन देगी।
हम्म।
ये आज की खबर है।
ये कोशिश तो आंध्रा में भी करने की कोशिश की थी, लेकिन मुंह की खाई दस सालों में।
तो वो चाह रहे हैं कि विधानसभा, हाँ तो वो तो बाद में होगा ना, लेकिन
चार से चौदह के बीच, चार के चार से चौदह के बीच ये करने की कोशिश की ना आंध्र प्रदेश में। पांच बार राज्य और केंद्र स्तर पर किया ना, हर बार हाईकोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने तमाचा जड़ा ना दोनों जो है, हर बार पांचों बार।
जी नहीं, तो ये ये हर किसी को पता है कि कॉन्स्टिट्यूशनली ये नहीं हो सकता, लेकिन तब तक क्या हुआ कि इलेक्शन तो निकल, वोटिंग तो दो ही दिन बाद है, तो बल्क में वोट तो मिल जाएगा।
हम्म। हम्म। मतलब दाना फेंक दो जाल में वोटर फंस ही जाएगा, उसके बाद जो होगा देखा जाएगा।
इनको ये पता है कि भाई बाद, हाँ बाद में जो होगा, बाद में, हाँ बाद में जो होगा वो देखा जाएगा।
हम्म।
उसके बाद कर्नाटक की मैंने बात कर ली, फिर जो महत्वपूर्ण राज्य है वो राजस्थान है।
हम्म।
राजस्थान में पिछले बार 25 की 25 सीटें आई थी भारतीय जनता पार्टी
अच्छा, कर्नाटक की अगर बात करें, एक एक सवाल और कर्नाटक पर मैं आपसे लूंगा। जिस तरीके से नेहा की हत्या की गई, उसके बाद कांग्रेस नेताओं ने कहा कि लव जिहाद जैसी कोई चीज ही नहीं होती, दोनों रिलेशन में थे और अगर हत्या हो गई तो कोई बात नहीं।
जी।
जेपी नड्डा उस घर जाते हैं, मुलाकात करते हैं। क्या ये कर्नाटक की राजनीति में कोई टर्निंग पॉइंट हो सकता है?
नहीं देखिए, कर्नाटक में पिछले जो विधानसभा चुनाव हुए थे कांग्रेस के मुंह खून लग चुका है।
हाँ।
पिछली बार तक क्या होता था, या पिछली बार के विधानसभा चुनाव से पहले कि कुछ मुसलमान वोट जेडीएस की तरफ भी जाते थे या कुछ कांग्रेस की तरफ भी जाते थे।
हम्म।
पिछली बार क्या हुआ, टैक्टिकली वहां मुसलमान पूरा का पूरा शिफ्ट हो गए, जब उन्हें यह लगा कि कांग्रेस है BJP को हरा रही है।
हम्म।
अब इस बार भी वही कोशिश है।
हम्म।
देखिए, अगर मुसलमानों का मुझे 100% वोट मिल जाए तो हिंदुओं में हमेशा कुछ जातियां ऐसी होती हैं जो कास्ट के नाम पे वो वोट देती हैं और वो कांग्रेस को मिल जाती है।
हम्म।
कास्ट पॉलिटिक्स, इसलिए वो कह रहे हैं, वो बार बार कास्ट सेंसस की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मैं कलेक्ट करूंगा, अल्पसंख्यकों में बात दूंगा, तो वो कर्नाटक की राजनीति के लिहाज से अहम है। तो कुछ जो ऐसे जातियां हैं वो कांग्रेस को मिल जाती है और मुसलमान मिल जाते हैं, तो कुल मिला के एक विनिंग कॉम्बिनेशन तैयार हो जाता है।
हम्म। हम्म।
बहुत टफ फाइट है इस बार कर्नाटक में, लेकिन देखिए अब तक जो भी रुझान या नतीजे सब आ रहे हैं, जितने भी ओपिनियन पोल्स किए होंगे, सबने यही कहा है कि 20 के आसपास सीट BJP और जेडीएस गठबंधन तो लाएगा ही लाएगा, लेकिन टारगेट यह है कि पिछली बार एक सीट छोड़ के सारी सीट आई थी, 29 में से 28 आया था।
हम्म। अट्ठाईस सीट आई थी।
हाँ, तो जो भी दो चार जो भी कमेगा तो वो मोदी के खाते से जाएगा, तो इसलिए अंतिम प्रयास कर रहे हैं दोनों।
हम्म। अच्छा पंकज जी तो बताइए, 11-12 परसेंट मुस्लिम है कर्नाटक में, कितने मुस्लिम हैं?
तो
कैसे कैसे जो है आप समझ समझाइएगा थोड़ा।
नहीं तो ग्यारह ग्यारह बारह बारह पर सॉलिड हो गया बारह परसेंट।
हम्म।
BJP ने इस बार जो कॉम्बिनेशन बनाया है कि लिंगायत हमारे साथ हैं, अगर वोकालिगा हमारे साथ आ जाए तो एक डोमिनेंट कॉम्बिनेशन बनता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कांग्रेस का कहना है कि ठीक है तुम लिंगायत वोकालिगा का कॉम्बिनेशन बनाओ, मैं क्या करूंगा कि मुस्लिम प्लस ओबीसी कॉम्बिनेशन बनाऊंगा। सिद्धारमैया ओबीसी कैटेगरी से आते हैं।
हम्म।
और उसके बाद जो ओल्ड हैदराबाद वाला रीजन था, जो तेलंगाना से सटा हुआ रीजन है, वहां पे दलित राजनीति बहुत अच्छी चलती है।
हम्म।
प्रियांक खड़गे, मल्लिकार्जुन खड़गे उधर के ही प्रोडक्ट है, तो कुछ दलितों के का हमारे साथ जुड़ जाता है।
हम्म।
तो इन्होंने देखा कि पिछली बार हम एक सीट जीते थे, इस बार अगर हम ठीक है 12 परसेंट मुस्लिम ओबीसी का एक बड़ा चंक हमारे पास आ जाता है और दलित का बड़ा चंक आता है, तो एक फॉर्मिडेबल अगर 30-32 परसेंट हमारा अगर बेस बन जाता है तो हम हमें तो पता है ना कि सर सीटें नहीं, हमें तो उसको कम करना है, तो हम चार पांच सीट उनकी कम कर पा, पाते हैं, तो हो गई हमारी, हमारा खेल हो गया।
हम्म। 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 अच्छा, कर्नाटक जीतने का इरादा नहीं है, सिर्फ सीटें कम करने का इरादा है।
नहीं, इस, ये तो कांग्रेस को ही पता है और सबको पता है कि ज्यादा सीटें तो आएगी BJP को, लेकिन पिछले बार BJP ने अगर 29 में 28 लाया था तो 28 में हम जितना कम कर सके, उनको 20 21 22 तक अगर सीमित कर सके तो फिर भी हमारी जीत है।
हम्म। हम्म। ठीक है, अब एक बार जो है छोटी थोड़ी सी बात करते हैं हेमा मालिनी और ओम बिरला की सीट पर।
जी।
हेमा मालिनी तीसरी बार चुनाव लड़ रही है, हैट्रिक लगाने की तैयारी में ओम बिरला दोबारा चुनाव लड़ रहे हैं कोटा से ही।
देख, देखिए मथुरा के साथ हेमा मालिनी, ये सही बात आपने कहा, दो बार जीत चुकी हैं। और हेमा मालिनी का दावा यह है कि हमने वहां काम कराया है, लेकिन आप स्थानीय लोगों से पूछे, बोले कि काम वाम तो ठीक है, लेकिन मोदी जी के नाम पे, चूंकि ये धर्म नगरी है और मथुरा काशी अयोध्या वैसे भी भाजपा के लिए क्या मायने रखता है दर्शक जानते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और इस बार उम्मीद यही है कि भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली मुक्त होगी, तो एक एक्टर वहां काम कर रहा है, तो मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा समस्या नहीं होनी चाहिए मथुरा से हेमा मालिनी को।
हम्म। हम्म।
लेकिन देखिए लोकतंत्र है, कुछ भी हो सकता है।
हम्म।
अंतिम 24 घंटे में भी हवा का रुख बदलता है।
हम्म।
और कोटा से ओम बिरला, मुझे लगता है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया वहां पे, और वहां के लोग बहुत रिगार्ड से इनका नाम लेते हैं, बहुत इज्जत के साथ, और अक्रॉस कम्युनिटी अक्रॉस कास्ट।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि ये दोनों सीटें देखिए, दोनों वीआईपी सीटें दोनों निकल जानी चाहिए।
ठीक है। हम्म।
अनुमान तो ऐसा ही और वहां की हवा से भी ऐसा ही लगता है।
हवा से भी ऐसा ही लगता है। बाकी जो है दानिश अली की अगर बात करें, दानिश अली को कांग्रेस ने टिकट दिया इस बार।
जी, और इस बार फंसे हुए हैं अमरोहा से, क्योंकि अमरोहा से वहां बीएसपी का उम्मीदवार है, वो बहुत अच्छा वोट ला रहा है और हो सकता है कि सेकंड पोजीशन पर बीएसपी रहे, वहां फर्स्ट भी हो सकता है।
हाँ। हाँ।
वहां लड़ाई जो है ना बीएसपी के साथ है, BJP की।
हम्म। बीएसपी के साथ है। ठीक।
जी, और दानिश अली पिछली बार भले ही सांसद थे और कांग्रेस ने टिकट भी दिया है और समाजवादी पार्टी का साथ भी है, लेकिन पता नहीं दानिश अली का बढ़िया माहौल बन नहीं पा रहा है वहां पे।
तो मोहब्बत की दुकान के साथ जाकर कहीं अपनी दुकान का शटर बंद करने की गलती तो नहीं कर बैठे दानिश अली?
नहीं देखिए ना, कांग्रेस जो जो भी सीट ली हो उत्तर प्रदेश में सत्रह सीट, तो अखिलेश यादव भी कहते रहे हैं कि बहुत ज्यादा मांग रहे हैं ये, जीत जीते थे एक सिर्फ रायबरेली, अब मांग रहे हैं सत्रह।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ठीक है, अब कुछ कैंडिडेट बाहर से जुगाड़ किया, कुछ अपना था, कुल मिला के इन्होंने सत्रह पूरा कर लिया, मतलब कैंडिडेट जुट गया इनका।
हम्म। चलिए,
अब बेस नहीं है वहां, संगठन नहीं है कांग्रेस का, कार्यकर्ता नहीं है। अब देखिए ना, अब कांग्रेस से टिकट तो लिया, लेकिन ये लड़ रहे हैं समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं के भरोसे, और वही इनका भी यही है, महुआ मोइत्रा के दोस्त हैं
अपना तो आधार सवा दो परसेंट का है ना पंकज जी, 2019 में सवा दो परसेंट ही तो वोट आया था, बहुत ज्यादा वोट नहीं आया था, तो अपना तो आधार नहीं है।
जी। हाँ हाँ, तो पिछली बार नहीं, आप पिछली बार क्या था ना, बीएसपी और समाजवादी पार्टी एक साथ थी ना,
हाँ, इस बार सब
और तब ये समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट थे और बहुत अच्छा बीएसपी का वोट है वहां पे अमरोहा, बहुत दलितों की संख्या बहुत अच्छी है और हमेशा मायावती का वहां बिल्कुल
बिल्कुल, और समाज हर सी हर सीट पर दलित, उत्तर प्रदेश की हर सीट पर दलितों का वोट बैंक जो है वो बहुत अच्छा है।
नहीं, अमरोहा सीट खास करके बीएसपी हमेशा से मजबूत रही है, हमेशा से।
हाँ बिल्कुल।
और इस बार देखिए जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि अमरोहा में टक्कर बीएसपी बनाम BJP है। हो सकता है कि दानिश अली तीसरे नंबर पे चले जाएं, जो वहां से फीडबैक मिल रहा है, क्योंकि कांग्रेस के टिकट पर तो वहां मुश्किल है।
चलिए, बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद पंकज जी इस चर्चा के लिए। तो आपको ये चर्चा कैसी लगी, किस तरीके से राहुल गांधी दो दिन से इस देश में नहीं है, ऐसी खबरें हैं, हम इन चीजों की पुष्टि नहीं करते। और जो तमाम हाई प्रोफाइल सीटें हैं दूसरे चरण में कई नेताओं के, बड़े नेताओं की साख दांव पर लगी है। पहले चरण में जिस तरीके से मतदान हुआ उससे इतर जाकर आप अपने मताधिकार का इस्तेमाल करें। जो देश का ये महापर्व है इसमें ज्यादा से ज्यादा वोट करें, वोट करने में अपनी भागीदारी निभाएं। भले ही आप किसी को भी वोट दें, लेकिन अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करें। पंकज जी बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।